हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। Over hundred peoples killed in the tragic stampede at the UP UP Hathras. UP Hathras में, यूपी में एक हाथरस डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे बहुत दुखद एक भगदड़ मचा है जिसमें सौ से ज्यादा लोगों की मौत हो गया है, मौत हो गई, जिसमें लगभग सभी महिलाएं ही हैं, लगभग, है ना। अभी तक जब मैं डिस्कस कर रहा हूं, वन ट्वेंटी वन महिला लोगों की मौत हो गई है, जिसमें ज्यादातर महिलाएं हैं। अब हम यहाँ पे यह समझने का प्रयास करेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि यह घटना क्या है, न्यूज क्या है, उसके बाद में देखेंगे कि क्यों हुआ, उसके बाद में देखेंगे कि इसका कारण क्या है, उसके बाद में देखेंगे कि स्टैम्पेड क्या होता है, डिफिनीशन, इसका ओरिजिनल डिफिनीशन भगदड़ का क्या होता है, भगदड़ में लोग क्यों मरते हैं, उसके बाद में देखेंगे कि स्टैम्पेड स्टैम्पेड यानी भगदड़ का साइकोलॉजिकली कारण यानी मनोवैज्ञानिक कारण क्या होता है, क्यों लोग भागने लगते हैं, भगदड़ लोग क्यों मचा देते हैं जबकि इतना सिविलाइज तरीके से बैठे रहते हैं। ध्यान से समझिएगा, है ना। उसके बाद में देखेंगे कुछ विश्व लेवल पे जो ऐसा ट्रेजिक भगदड़ जो कि दुनिया को हिला दिया, जिसमें इंडिया में भी कई ऐसे भगदड़ हुए हैं जो एकदम ट्रेजिक, बहुत दुखद भगदड़। इसमें से एक ये भी है यूपी हाथरस का स्टैम्पेड यानी बहुत दुखद ट्रेजिक भगदड़। क्लियर, स्टैम्पेड भगदड़। चलिए न्यूज से शुरू करते हैं। लगभग 101 पीपल्स की मौत हो गई है, जिसमें से लगभग सभी वोमेन ही है, महिलाएं ही हैं। यह 2 जुलाई को स्टैम्पेड हुआ क्योंकि वहां पे religious gathering यानी धार्मिक सभा, धार्मिक जो सभा हो रहे थे, गैदरिंग था, धार्मिक गैदरिंग था, प्रवचन वगैरह हो रहे थे। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के हाथरस डिस्ट्रिक्ट में, है ना। अब यह जो भगदड़ है, इंडिया की बात करें तो इंडिया में ऐसा नहीं कि पहली बार इस तरह का भगदड़ हुआ है और लोगों की जान गई है। बहुत सारे भगदड़ हुए हैं जिसमें बहुत सारे लोगों की जान गई है, है ना। religious gathering यानी धार्मिक गैदरिंग, धार्मिक सभा हुआ, धार्मिक धार्मिक बैठ, धार्मिक लोग बैठ के सुन रहे थे, धार्मिक प्रीचर सभा को संबोधित कर रहे थे, उसमें स्टैम्पेड भगदड़ मचा, स्टैम्पेड भगदड़ मचा। एक डाटा यहाँ पे मैं बताऊंगा, एक डाटा जो इकट्ठा किए हैं एफ टी इलियास और उनके सहयोगी ने, उन्होंने उन्नीस सौ चौवन से 1954 से 2002 के बीच में उन्होंने डाटा बताया कि जितने भी स्टैम्पेड हुए हैं, भगदड़ मचे हैं, उसमें से 79% यानी 79% जो भगदड़ हुए वह रिलीजियस मास गैदरिंग के कारण हुआ या धार्मिक गैदरिंग के कारण हुआ है।
है ना। या human stampede during religious festival comparative study for mass gathering emergency in India 2013 में बताया गया। क्लियर। अब इसकी कुछ तस्वीर देखिए, देखिए इतनी सभा थे, इतने लोग पहुंचे हुए थे, लगभग ढाई लाख लोग पहुंचे हुए थे और उसमें से यह स्टैम्पेड हुआ। देखिए कितने लोग, सारे लोग मरे पड़े हैं, है ना। कुछ लोग की सांसें चल रही है, हॉस्पिटल तक पहुंचते पहुंचते मर जा रहे हैं। ये महिलाएं लोग अपने परिजनों को खोने के खोने के कारण रो रही है, है ना। अब हम आते हैं कि क्या हुआ, वो स्टैम्पेड क्यों हुआ, यानी भगदड़ क्यों मचा। यह जो घटना है, यह जो क्रश है, यह पुलराई विलेज में हुआ, जो हाथरस डिस्ट्रिक्ट में पुलराई विलेज। उसमें एक सेल्फ स्टाइल्ड गॉडमैन है, स्वभू भगवान अपने आप को मानते हैं, उनको लोग प्यार से Bhole Baba बोलते हैं। वो Bhole Baba जो है वह religious gathering को होल्ड किए थे, यानी उन्हीं वहीं उसमें मुख्य वक्ता थे, बोल रहे थे। सरकारी अधिकारी जो है परमिशन दिया था अस्सी हजार लोगों के लिए, लेकिन वह उस सभा में, वह जो रिलीजियस सभा यानी धार्मिक सभा था, उसमें लगभग ढाई लाख लोग पहुंच गए उस इवेंट्स में, जहां बाबा बोल रहे थे, Bhole Baba. अब इवेंट खत्म होने के बाद जब जब सभा खत्म हुआ तो बाबा जब जाने लगे तो इनके बाबा के जो अनुयायी थे, जो सहयोगी थे, जो वहां मंच पे थे, उन्होंने अनाउंस किया कि बाबा का चरण जहां जहां पड़ रहा है वहां से अगर मिट्टी उठा ले कोई तो उसकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। बाबा नीचे उतरे, अपने गाड़ी के पास पहुंच रहे थे, उसी में अचानक हजारों जो उनके डिवोटी थे, जो उनको मानते थे, वह उनके गाड़ी के तरफ दौड़ पड़े। क्यों? क्योंकि उनके पैर के नीचे का धूल को कलेक्ट करने के लिए। यह एक डिवोशन उन्होंने दर्शाया कि हाँ, हम बाबा के पैर के तले का धू, धूल ले लेंगे तो हमारा मनिकामना मन का मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। और वहीं बगल में कीचड़ था, उसी के अगल बगल लोग बैठे हुए थे, बाबा का प्रवचन सुन रहे थे, वो लोग उसी कीचड़ में दब के मर गए उस डस्ट में, और बाकी लोग ऐसे अपना मर गए, टकरा के मर गए। कुछ लोग का हार्ट अटैक हो गया, कुछ लोग दब के मर गए, कुछ लोग के इंटरनल ऑर्गन फट गया, है ना। इस तरह करके ये लोग मर गए। या बाबा का पैर का धूल लेने के लिए इतनी बड़ी स्टैम्पर्ड हुआ, इतनी बड़ी भगदड़ मचा, जिसमें इतने लोग, सैकड़ों लोग मर गए, अभी भी गिनती जारी है। क्लियर हेरा। अब या यही जो, जो religious gathering, यहीं पे धार्मिक सभा हुआ था, जो अब केवल चप्पल ही दिख रहे हैं यहाँ पे, सभी लोग, काफी लोग मर गए यहाँ पे। अब हम आते हैं कि जो Bhole Baba का हम चर्चा किए हैं, Bhole Baba एक्चुअली हैं क्या, जो इस सभा को संबोधित कर रहे थे। यह Bhole Baba एक्चुअली रहने वाले हैं बहादुरगढ़ विलेज के, जो कासगंज डिस्ट्रिक्ट में है, है ना, जो हाथरस से लगभग पैंसठ किलोमीटर दूर है। यह Bhole Baba पहले कांस्टेबल थे पुलिस में, लेकिन बाद में इन पे क्या हुआ, क्रिमिनल केस दर्ज हुआ और उनको सस्पेंड कर दिया गया सर्विस। इसके बाद में यह धार्मिक की तरफ मुड़ मुड़े और यह स्पिरिचुअल गुरु बन गए, यानी धार्मिक गुरु बन गए। और अपना नाम, इनका नाम है Suraj Pal नॉर्मली, और अपना नाम इन्होंने बदल लिया Narayan Sakar Vishwa Hari. लोग इनको प्यार से Bhole Baba बुलाने लगे और ये सभाएं करने लगे। यूपी में, मध्य प्रदेश में इनकी बहुत सारे आश्रम है और सभाएं करने लगे, है ना। जब यह घटना हुआ उसके बाद Bhole Baba निकल चुके हैं और ऐसा माना जा रहा है, या जो माना जा रहा है कि यह जो प्रीचर है, जो Bhole Baba है, जो प्रीच दे रहे थे उस सभा में, वह अपने किसी आश्रम में मैनपुरी में वह छिपे पड़े हैं, जो कि पुलराई विलेज जहां यह सभा हुआ था वहां से 100 किलोमीटर दूर है। ये है Bhole Baba Suraj Pal, जिनका ओरिजिनल नाम है, कांस्टेबल थे, सस्पेंड हो गए, बाद में बाबा बन गए। लोग इनको प्यार से Bhole Baba बुलाते हैं। महिलाएं इनकी ज्यादा भक्त है, है ना, इसलिए जितने लोग मरे हैं उसमें महिलाएं ज्यादा है। ये है Bhole Baba, देखिए Suraj Pal. और इस महिलाएं का एक मैं ये पिक्चर दिखा रही, इस महिलाएं के अपने परिजन मर गए हैं, लेकिन फिर भी देखिए Bhole Baba का लॉकेट पहन के लोगों को दिखा रहा। देखिए कितना विश्वास है, बिलीफ सिस्टम देखिए, ठीक है। अब हम आते हैं कि stampede एक्चुअली होता क्या है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लिखेंगे ना डिफिनीशन, ऐसे तो नहीं भगदड़। यहाँ पे वैंग्यू विंग एंड अदर स्कॉलर्स हैं, उनके अनुसार क्या होता है कि stampede यानी भगदड़ जो होता है या कि आवेगपूर्ण मास मूवमेंट ऑफ क्राउड है, यानी क्राउड का एक इंपल्सिव यानी आवेगपूर्ण मूव, अचानक एक मूवमेंट होता है, है ना, जिसके कारण क्या होता है, लोग घायल हो जाते हैं और कई लोगों को डेथ हो जाती है। यह कोट किया गया है यहां से, review of analysis crowd crowd gathering risk and its evolution method 2023, यहां वैंगेउ वेंग एंड अदर डिफाइन किए हैं। इसके अलावा इलियास एंड अदर्स, इनके सहयोगी जो डिफाइन किए हैं कि stampede भगदड़ वह है जो किसी ऑर्डरली मूवमेंट को डिस्टर्ब करता है, यानी कोई मूवमेंट है, यहां से लोग चल रहा है, यह एक ऑर्डर में है यह मूवमेंट, जैसे यह ऑर्डर डिस्टर्ब होगा तो वह क्या हो जाएगा, भगदड़ मच जाएगा, जिसके कारण लोग घायल होते हैं और बहुत सारी फैटेलिटी कैजुअलिटी होती है। डेंजर सिचुएशन में कई लोग अपना जान भी खो देते हैं, है ना। अब इसका कारण कई कई होता है। जो ऑर्डर को ब्रेक करने के कारण क्या होता है कि कुछ ऐसा चीज है जो उनको पाना है, ग्रेटिफाइंग करना है, यानी उनको चीज हुआ चाहिए। जैसे इस केस में आप देखेंगे कि हाँ, इसलिए भगदड़ मचा कि बाबा के पैर के नीचे का मिट्टी चाहिए उनको, इसलिए उन्होंने पूरे ऑर्डर को ही डिस्टर्ब कर दिया लोगों ने, क्राउड के, और जिसके कारण यह भगदड़ मचा। तो भगदड़ का क्या डेफिनेशन है? किसी भी क्राउड के ऑर्डर को डिस्टर्ब करना। क्यों? क्योंकि उनको कुछ ग्रेटिफाइंग, कुछ अच्छा मिल रहा है, उनको उनको लग रहा है कि ऐसा करने से हमको कुछ फायदा होगा, तो इसलिए भगदड़ होता है। अब भगदड़ में लोग मरते क्यों हैं? देखिए, दो कारण होता है भगदड़ में मरने का लोगों का। एक होता है ट्रॉमेटिक एस्फेक्सिया, यानी बड़ा घातक रूप से क्या होता है, श्वास का अवरुद्ध होना, सांस का श्वसन क्रिया अवरुद्ध होना, और यानी पार्शियली, अंशतः या कंप्लीट जो होता है ना श्वसन प्रक्रिया को अवरुद्ध होना। अब इसका यह क्यों होता है? क्योंकि अचानक जो है ना एक्सटर्नल यानी बाहरी रूप से कंप्रेशन बनता है शरीर पे, यानी अपर एब्डोमिन, एब्डोमिन यानी पेट के ऊपरी हिस्से में क्या है अचानक प्रेशर बनता है, दबता है लोग, तो क्या होता है श्वास अवरुद्ध हो जाते हैं, जिसके कारण लोगों की मृत्यु हो जाती है। तो यह ट्रॉमेटिक एस्फिक्सिया पहला कारण होता है ज्यादातर लोगों का मरने का भगदड़ में। दूसरा जो कारण होता है वह होता है माइकोकार्डियल इंफार्क्शन, यानी इसको बोलते हैं आप हृदय अवरोध, यानी जैसे हार्ट अटैक। अब हार्ट अटैक कंप्लीट नहीं होता है, ध्यान से समझिएगा। क्या होता है, अचानक एक्सटर्नल प्रेशर पड़ने के कारण, एक्सटर्नल प्रेशर पड़ने के कारण क्या होता है, हृदय के किसी भाग में ब्लड का फ्लो रुक जाता है, जिसके कारण क्या होता है आदमी की मौत हो जाती है। डर भी होता है साथ में, आदमी की मौत हो जाती है। या क्या होता है डायरेक्ट क्रश कर दिए जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कई लोगों का इंटरनल ऑर्गन फट जाता है, कई लोगों का माथ फट जाते हैं, इंजर्ज हो जाते हैं, कई लोगों का गला ही दब जाता है और वो मर जाते हैं। तो यह दो कारण मेनली है, एक तो ट्रॉमेटिक एस्फेक्सिया है, श्वास अवरुद्ध, और दूसरा कारण है माइकोकार्डियल इन्फार्क्शन, यानी हृदय और हृदय की हृदय अवरोध बोल सकते हैं इसको, माइकोकार्डियल इन्फार्क्शन, जिसके कारण लोगों की मौत हो जाती है। क्लियर? अब हम आते हैं कि इसका क्या साइकोलॉजी है। इतनी सब ह्यूमन बीइंग जो एक बाबा का प्रवचन सुन रहे हैं, है ना, इतने सभ्य लोग, और अचानक दौड़ने क्यों लगते हैं? क्या उनको पता नहीं होता है कि धूल चले जाएंगे तो धरती तो भाग नहीं रहा और धूल ले लेंगे, है ना, और उनको इतना समझदारी नहीं है कि ऐसे करने से मौत हो सकती है। तो इसका साइकोलॉजिकली कारण क्या है, मनोवैज्ञानिक कारण क्या है? देखिए, एक मनोवैज्ञानिक है अलेक्जेंडर मिट्स, इन्होंने एक थ्योरी दिया, सिद्धांत दिया। इनका सिद्धांत बोलता है कि कोई पैनिक प्रोड्यूसिंग सिचुएशन में, कोई इस तरह का स्टैम्पेड मूवमेंट या कोई घबराहट वाली सिचुएशन में क्या होता है, सक्सेस होने के लिए कोऑपरेटिव बिहेवियर की जरूरत होती है, यानी एक दूसरे के सहयोगात्मक सहयोग करने वाली व्यवहार की जरूरत होती है सफलता के लिए। यानी पैनिक पैनिक प्रोड्यूसिंग सिचुएशंस में सफलता पाने के लिए एक दूसरा को का सहयोगपूर्ण व्यवहार जरूरत पड़ती है, है ना। और जब तक लोग एक दूसरे को सहयोग करते रहते हैं तब तक सफलता मिलती रहती है। इन्होंने यह थ्योरी दिया। हाँ, अब यह जब भी यह कोऑपरेटिव पैटर्न अगर एक बार ब्रेक हो गया, यानी एक दूसरे को सहयोग करने वाला पैटर्न अगर एक बार ब्रेक हो गया तो क्या हो जाता है, इंडिविजुअल जो है वह इस कोऑपरेशन को ब्रेक करके और सफलता हासिल करना चाहता है। यानी जैसे बाबा वाला केस में देखिए, एक बार ऑर्डरली मूवमेंट ब्रेक हुआ तो लोग एक दूसरे को कुचल कर जाके बाबा का मिट्टी लेने का प्रयास करने लगे। यानी एक बार यह बिहेवियर अगर पैटर्न डिस्टर्ब हो गया तो जो कोऑपरेशन है ना वह इंडिविजुअल छोड़ देता है और वह समझता है कि सफलता इसी में है कि कोऑपरेशन नहीं करे एक दूसरे को, यानी एक दूसरे को कुचलकर और बाबा का पैर के नीचे का मिट्टी ले ले। ये अलेक्जेंडर मिट्स थ्योरी दी है। एक सोशोलॉजिस्ट है नील जे स्मेल्सर, उन्होंने इसका बोला कि यह क्रेजी के क्रेज के कारण या सनकीपन के कारण ऐसा होता है। उन्होंने एक थ्योरी दिया कलेक्टिव बिहेवियर उन्नीस सौ बासठ में। उन्होंने इसमें बताया कि किसी भी मोबिलाइजेशन, किसी भी कार्य में, किसी भी मोबिलाइजेशन फॉर एक्शन जो होता है वह पॉजिटिव विशफुल फिल बिलीव के कारण होता है। यानी एक ऐसा स्ट्रांग बिलीफ ह्यूमन बीइंग के पास अचानक डेवलप होता है कि वह इतना जोर से मोबिलाइज करता है कि वह यह नहीं देखता है कि कौन मर रहा है और कौन नहीं मर रहा है। यह रेशनल भी बिलीव हो सकता है और इरेशनल भी बिलीव हो सकता है विश्वास। जैसे यहां तो हम इरेशनल ही बोलेंगे ना, बाबा के पैर के नीचे का मिट्टी के लिए आप एक दूसरे को कुचल के चले गए, तो ये इन्होंने दिया सोशोलॉजिस्ट। क्लियर। अब हम आते हैं कि कुछ ऐसे डेडली स्टैम्पेड हुए हैं विश्व में, जैसे विश्व का पहला स्टैम्पेड भगदड़ जो डॉक्यूमेंटेड भगदड़ है वह अठारह सौ छियानवे में हुए। बड़ा अच्छा, अगर मेंस वगैरह में पूछता है तो लिख सकते हैं आप। जो जो उस समय रशियन जार से निकोलस सेकेंड उनका समारोह होता, कोरोनेशन सेरेमनी हो रहा था, वहां पे ऐसा कोई अफवाह फैला दिया कि उनका जो स्मारक चिन्ह जो दिया जाता था उसका शॉर्ट सप्लाई होगा, नहीं है, माने सब लोगों के लिए उपलब्ध नहीं। अचानक भगदड़ मचा और एक हजार से ज्यादा लोग कुचल के मर गए, क्रस्ट हो गए उस भगदड़ में।
सेकेंड भगदड़ इलाहाबाद इंडिया में हुआ, जब तुरंत देश आजाद हुआ था, उस समय पहला बार हो जाता कुंभ मेला आयोजन हुआ था, उसमें स्टैम्पेड स्टैम्पेड यानी भगदड़ मचा। चूंकि उस समय पुअर मैनेजमेंट था, हम तुरंत आजाद हुए थे और लगभग 800 लोग मर गए। इसी तरह वाई इंडिया 2005 में हुआ था, जो महाराष्ट्र में मंदेश मंदर देवी टेम्पल में उनका यात्रा निकाला गया था, जिसमें स्टैम्पेड हुआ, 340 लोग मर गए थे। हज यानी मीना सऊदी अरबिया में तो हर साल हज यात्रा में कुछ ना कुछ लोग मरते हैं, लेकिन यह जो 2015 है यह बड़ा भयानक स्टैम्पेड हुआ था, जिसमें हज जो सऊदी फिगर दिए थे 769, जबकि राउटर और एपी क्लेम किया था कि नहीं 2000 से ज्यादा लोग इस भगदड़ में मर गए। क्लियर? तो ये सारी भगदड़ में तो आपने देखा कि हाथरस स्टैम्पेड क्यों हुआ, ये बहुत सारी पॉइंट मैंने यहाँ बताया, साइकोलॉजिकली बताया, इसका डिफिनीशन बताया क्यों हुआ था, बाबा कौन है, और कुछ डेडली स्टैम्पेड का एग्जाम्पल भी दिया। इसका पीडीएफ हमारा टेलीग्राम चैनल TiwariGeneralStudy से मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा, उसको भी ज्वाइन कर लेंगे। अगर यह इंफॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे और हमको कमेंट करके जरूर बताएंगे। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.